अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज देखने वाले हैं हम लोग शाही पनीर मेरे अंदाज में। तो उससे पहले मेरे रेसिपी को लाइक कर दीजिए, मेरे रेसिपी को शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो हम लोग शाही पनीर बनाने वाले हैं मेरे स्टाइल में, बिल्कुल restaurant style का बनाएंगे, कम इंग्रेडिएंट्स में बजट फ्रेंडली बनाएंगे। तो देख लेते हैं कि हमने आज क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं। तो मैंने लिया है paneer, ये 100 ग्राम paneer है, ये मलाई paneer है, ये दही है, ये हमारे मलाई का काम करेगी। 2 चम्मच मैंने अदरक लहसुन की पेस्ट ली है, रफली चॉप 3 टमाटो किए हैं, रफली चॉप मैंने ऑनियन कर लिए है, 3 ऑनियन, कुछ 8 से 10 काजू है, ये कुछ खड़े मसाले है, इसके अंदर दालचीनी है, ये लौंग है 2 से 3, 4 से 5 पेपर है, काली मिरी, और ये हमारे कुछ सूखे मसाले हैं। इसके अंदर मैंने लिया है 1 चम्मच रेड चिली पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच कसूरी मेथी, 1 चम्मच कांदा लहसुन मसाला, 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच शाहजीरे की पाउडर और शाहजीरा और कसूरी मेथी का हम बघार देंगे, और 1 चम्मच हमने लिया है नमक। और ये शाही मसाला का ब्रांड बादशाह का शाही मसाला है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। इससे पहले हम लोग मैरिनेट करके रख देंगे हमारे paneer को, मसाला लगा देंगे, चुटकी भर नमक, चुटकी भर हल्दी, चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर चुटकी भर, थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे चुटकी भर, और थोड़ा सा हमारा कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल देंगे। और जो हमारा paneer है बादशाह पनीर मसाला, वो भी डाल देंगे। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, आपके पास जो अवेलेबल हो। हमें बस paneer को थोड़ा सा मसाला लगा के रखना है, मैरिनेट करके रखना है, और हम इसे फ्राई कर लेंगे। ये मलाई paneer है तो इस हिसाब से मैंने लिया है। ये कढ़ाई ले ली है मैंने, थोड़ा सा ऑयल इसके अंदर ऐड किया है। गैस हमने हाई फ्लेम पे रख दिया है। इसके अंदर हम लोग ऐड करेंगे हमारे जो मैरिनेट कर चुके हैं मसाला लगा के, उस paneer को हम लोग इसमें तेल में ऐड करेंगे। ये मलाई paneer है तो ये थोड़ा इसे डेलिकेट होता है ये, तो हमें इसे ठीक से यूज़ करना है। तो हम पूरा तेल में डाल देंगे। ये थोड़ा पानी छोड़ेगा तो बस इसका पानी सूखने तक हमें इसे फ्राई करना है। इसे थोड़ा डेलिकेटली हैंडल करना होगा क्योंकि ये थोड़ा सा छूट जाता है, तो धीरे धीरे हम लोग इसे मिक्स करेंगे। ज़्यादा रफली मत मिक्स करिएगा, ज़्यादा रफली स्टर मत कीजिएगा क्योंकि ये मलाई paneer है तो ये सॉलिड नहीं होता है, थोड़ा सा मलाई फॉर्म में होता है। बस हमारे मलाई paneer फ्राई हो चुके हैं, बस हमें उसने निकाल लिए हमने उसे। उसी ऑयल में हम लोग ऐड करेंगे हमारे खड़े मसाले जो मैंने आपको बताए थे, आ, हमारी दालचीनी, लौंग, इलायची और हमारे काली मिरी, ब्लैक पेपर, वो हम लोग ने इसमें गरम तेल में ऐड कर दिया है। इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ये जैसे ही थोड़े से गर्म हो जाएंगे, थोड़े से फूल जाएंगे और थोड़े रेडिश हो जाएंगे, तो उसके बाद हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे हमारे रफली चॉप्ड ऑनियन। थोड़ा मसाले को थोड़ा अच्छे से गर्म होने दीजिए, थोड़ा स्टर कर लीजिए।
अच्छे से इसे भून लेना है। इसे थोड़ा सा फूल जाने दीजिएगा। फिर ऐड कीजिएगा हमारे रफली चॉप्ड अनियन। मोटा मोटा काटा है मैंने, फाइन पेस्ट, फाइन नहीं काटा है क्योंकि हम इसकी पेस्ट बनाएंगे, इसलिए इसलिए रफली चॉप्ड करना है। रफली स्लाइस किया है मैंने, आप चॉप्ड कर सकते हैं। थिन स्लाइस या थिन चॉप्ड नहीं करना है हमें, रफली कर लीजिएगा, मोटा मोटा काट लीजिए। और इसे हमें सिर्फ सॉफ्ट होने तक भुनना है। थोड़ा हम लोग इसे ऑयल में स्टर कर लेंगे अच्छे से। एक बार अच्छे से स्टर कर लीजिए और इसे जस्ट सॉफ्ट होने तक पकाना है। हाई मीडियम, हमारा गैस हाई फ्लेम पे है। देखिए अभी हमारे चॉप, हमारे जो ऑनियन है सॉफ्ट हो चुके हैं। इसमें मैंने ऐड कर दिए हमारे काजू, जो आठ से दस काजू मैंने आपको बताए थे वो भी ऐड कर दिए। इसे भी हम लोग तेल में अच्छे से भून लेंगे। काजू डालने से इसको मलाई के क्रीमी फॉर्म आ जाएगा, इसलिए हमने काजू ऐड किया है। ज़्यादा नहीं डाले मैंने, आठ से दस ही काजू डाले हैं। बस काजू भी अच्छे से भुन जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे हमारे रफली चॉप्ड tomatoes. टमाटो को हमें पूरा पका लेना है, इसे सॉफ्ट करने तक हमें इसे पकाना है। और टमाटो हम लोग ऐड कर देंगे तो हमारे प्याज की जो कुकिंग है वो भी बंद हो जाएगी, यानी वो ब्राउनिश नहीं होंगे और वो सिर्फ गल जाएंगे पर वो ब्राउनिश नहीं होंगे। तो हमें ढक्कन ढककर हमारे प्याज, टमाटे और काजू को पका लेना है पाँच मिनट हाई फ्लेम पे। देखिए मेरे टमाटो भी सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी मैं जस्ट इसको चम्मच से ऐसे साइड कर लूँगी तो इसके स्किन निकल जाएगी। अगर आपको स्किन निकालनी होगी तो आप और भी बड़े बड़े tomatoes के क्यूब्स रख सकते हैं, हाफ क्यूब्स भी रख सकते हैं। इससे आप टमाटो की स्किन निकाल सकते हैं। ये स्किन निकाल देंगे तो आपकी पेस्ट एकदम फाइन बनेगी। अगर आपके मिक्सर में पूरी फाइन पेस्ट होती है तो आप ये स्किन रख भी सकते हैं, या तो आप ये स्किन निकाल के आप इसकी पेस्ट बनाएंगे तो एकदम फाइन पेस्ट होगा। इसलिए ये टमाटो की स्किन जितनी निकलती है उतनी निकाल लीजिए और टमाटो को पूरी तरह से सॉफ्ट कर लीजिए। हम लोग सिर्फ इसको हटा देंगे तो ये निकल जाएगी, क्योंकि हमारे टमाटो सॉफ्ट हो चुके हैं तो टमाटो के जो ऊपर की स्किन है वो निकल जाएगी। और हम जब इसका पेस्ट बनाएंगे तो इसकी स्मूथ पेस्ट बनेगी और मलाई की फॉर्म में बनेगी, क्योंकि हम लोग शाही पनीर बना रहे हैं और इसमें हमने कुछ भी हैवी या कुछ भी महंगी चीज़ ऐड नहीं की है। बस इसी से ही हम लोग इसकी क्रीमी टेक्सचर लाने वाले हैं, इसलिए इसे ऐसे ही भुनना है। बस फाइव मिनट ऐसे ही भून के इसे अभी हम लोग ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद हम इसकी पेस्ट बना लेंगे। मिक्सी जार में निकाल लीजिए और इसकी पेस्ट बना लीजिए। कढ़ाई को साफ़ कर लिया है मैंने, इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लिया है। अभी ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे।
जो मैंने आपको स्टार्टिंग में शाहजीरा बताया था, मैं अभी उसको बघार दूंगी। तो शाहजीरा इसमें डाल देंगे। ये शाहजीरा है, जीरा नहीं है। जो गरम मसाले में शाहजीरा होता है वो है। इसे हमें जस्ट भूनना है। इसके बाद हम लोग ऐड करेंगे हमारी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी ये स्टेज पे इसलिए डालना है ताकि कसूरी मेथी का फ्लेवर हमारे डिश में आ जाए। बस इसी स्टेज पे हम लोग हमारी एक चम्मच अदरक लहसुन डालेंगे। अदरक लहसुन ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि paneer को ज़्यादा अदरक लहसुन नहीं लगता है। अदरक लहसुन कम ही डालिएगा और इसे हमें आ, हमारे तेल में अच्छे से भून लेना है कच्ची स्मेल जाने तक। अदरक लहसुन की कोई भी स्मेल हमारे डिश में ना रहे, इसलिए अच्छे से भून लीजिएगा। अदरक लहसुन अच्छे से भुन जाएगा तो हमारी डिश में टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा। कच्ची स्मेल पूरी निकालनी है, इसे स्टर करते हुए अच्छे से भून लीजिए। फिर हम ऐड करेंगे जो मैंने सूखे मसाले आपको सब बताए थे वो सब मैंने इसमें डाल दिए हैं। इसे भी हम लोग हाई फ्लेम पे ही भुनेंगे। बस थोड़ा सा भून लीजिए, इसे जलाना नहीं है। इसी स्टेज पे आप दही ऐड कीजिएगा। ये हमारे यहाँ पे दस रुपये का दही मिलता है, ये ज़्यादा खट्टा नहीं होता है और ये मलाई का भी आ, काम करेगा हमारे रेसिपी में, क्योंकि मलाई महंगी मिलती है। cream या तो आपके घर में जो मलाई रहती है दूध के ऊपर निकली हुई, अगर आप स्टोर कर सकते हैं तो वो दो से तीन टेबलस्पून डाल सकते हैं। पर अगर आप cream लाएंगे तो cream काफ़ी महंगी होती है, तो दही ये यूज़ कीजिएगा, ये क्रीमी फॉर्म में ही मिलेगी और ज़्यादा खट्टी भी नहीं होगी और हमारे मसाले इसमें भुन जाएंगे और जलेंगे नहीं। हमारा मसाले ने तेल छोड़ चुका है और हमारे दही भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। इस स्टेज पे हमने जो पेस्ट बनाई है प्याज और टमाटो और हमारे गरम मसाले और काजू की, बस वो पेस्ट डाल दीजिए और उसे भी हमारे मसालों के साथ अच्छे से भून लीजिए। देखिए दिख रहा है ना, विदाउट cream का क्रीमी सा shahi paneer. बस अभी हमें इसे अच्छे से भून लेना है। इसकी कच्ची स्मेल जाने तक हमें अच्छे से भून लेना है। इसे स्टर करते हुए भूनिएगा। और इसमें देखिए मैंने अभी तक पानी कुछ भी ऐड नहीं किया है, तो बस इसी स्टेज पे अच्छे से इसे स्टर करते हुए भूनिए। साइड से लगा हुआ हटाते हुए इसे अच्छे से भून लीजिए। देखिए कितना क्रीमी सा paneer बना है हमारा शाही पनीर मसाला, है ना, creamy creamy, without मल cream, विदाउट कोई भी हैवी चीज़ डाले हुए। हम लोग ने सिर्फ प्याज टमाटर का बनाया है और देखिए कितना क्रीमी सा बना है। बस अभी हमें इसे ऐसे ही भूनना है थोड़े पाँच मिनट। और हमारा जो मिक्सर का बर्तन था उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम लोग इसके अंदर पानी ऐड कर लेंगे। पानी आपके हिसाब से ऐड कीजिएगा, आपको कितनी पतली gravy चाहिए या थिक gravy चाहिए। मैं इसमें और थोड़ा पानी ऐड करूँगी। मैंने सिर्फ आधा कप पानी ऐड किया है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं या और कम भी डाल सकते हैं। बस पानी क्यों मैंने इसमें पानी ऐड किया है क्योंकि हमारा मसाला और पकेगा। इसे ढक्कन ढककर हम दस मिनट सीमर होने देंगे, फिर ये गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए हमने इसमें पानी ऐड किया है। ढक्कन ढक के और पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारे इसमें gravy को बॉईल आ चुका है। इस स्टेज पे हमने जो शाही पनीर मसाला मैंने आपको बताया था, जो रेडीमेड होता है, वो ऐड कीजिएगा। कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, आपके यहाँ पे जो अवेलेबल हो। मेरे यहाँ पे बादशाह का मिलता है तो मैंने बादशाह का डाला है, इससे भी बहुत टेस्ट अच्छा आता है। पूरा मसाला, पूरी gravy पकने के बाद मसाला डालिएगा तो उसका टेस्ट अच्छा रहता है। फिर अभी हम ऐड करेंगे हमारे paneer. Paneer हमने फ्राई कर दिए है, बस इसे अभी अच्छे से gravy में मिक्स कर लेंगे और gravy में अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अभी इसे ढक्कन ढक के पाँच मिनट बॉईल कर लेना है। पाँच मिनट हो चुके हैं हमारे, देखिए gravy को ऊपर तेल भी छूट रहा है, यानी हमारी gravy अच्छी पक चुकी है। अभी बस हमें इसे सर्व करना है। मैंने गर्मा गर्म पूरियों के साथ सर्व किया है। आप कैसे चाहे वैसे चावल के साथ, ज़ीरा राइस के साथ, तंदूरी रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत टेस्टी, बहुत हेल्दी रेसिपी बनी है, कम बजट वाली। प्लीज़ ट्राई कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा।